हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? हमारे Atma academy चैनल में आपका स्वागत है। हम क्लास 11th की set थ्योरी पढ़ा रहे थे, उसमें Exercise 1.4 तक हमने डिस्कस किया था। आज NCERT Exercise 1.5 का कंसेप्ट बताने जा रहे हैं। इसमें एक चीज आती है complement of set, पूरक समुच्चय। देखिए कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, हमने बात की थी एक यूनिवर्सल set की। एक यूनिवर्सल ऐसा set जिसमें सभी एलिमेंट भरे होते हैं। यानी जैसे हम बात करें एग्जाम्पल के तौर पर, मैं एक यूनिवर्सल set लेता हूं 1 2 3 अप टू 10। हमने कहा एक यूनिवर्सल set है, इसमें सभी एलिमेंट 10 तक हैं और इसमें से एक, एक set है आपका 1 3 5 7 9। तो इसका कॉम्प्लीमेंट कौन है, यानी इसका वो set जो इसमें अगर होता तो इसको यू बना देता, यूनिवर्सल बना देता, तो उसको कहते हैं कॉम्प्लीमेंट। क्या कहते हैं? कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए। इसको किससे इंडिकेट करेंगे? ए डैश से लिखेंगे। उसमें यूनिवर्सल में से ए माइनस कर दो, यानी इसको हटा के यूनिवर्सल में जो एलिमेंट है वो इसके कॉम्प्लीमेंट होंगे, यानी कि 2 4 6 8 10, ये कॉम्प्लीमेंट होता है। तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है u minus ए, ठीक है। अब अगर इसको Venn diagram में हम दिखाना चाहें कि Venn diagram में कैसे दिखाएंगे, पहले प्रॉपर्टी समझ लीजिएगा। ये कॉम्प्लीमेंट होता है। जैसे मान लिया यूनिवर्सल set तो समझ में आ गया होगा कि हर set एक बहुत बड़े set से लिया जाता है। जैसे मैंने कहा A E I O U, vowels होते हैं, स्वर होते हैं इंग्लिश में, वो कहां से लिए गए? इंग्लिश अल्फाबेट से, जो 26 होते हैं। उसमें से 5 हटा दीजिए तो जो आपके 21 बचे वो कॉन्सोनेंट हैं, वो उस वॉवेल के set के कॉम्प्लीमेंट है। अगर वो 21 होते तो जोड़ के क्या बन जाता है? एक यूनिवर्सल set बन जाता, ठीक है। अब कॉम्प्लीमेंट की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? Properties of complement of set, of set अभी थोड़ी देर पहले हम बता चुके हैं कि यू, ए और ए डैश। देखिए पहली चीज, अगर आप ए और ए डैश उसके कॉम्प्लीमेंट का यूनियन निकालेंगे तो आपको यूनिवर्सल set मिलेगा। ये यू है, ये यूनि-, ये यूनियन है, ठीक है। अगर दूसरी बात, अगर कॉम्प्लीमेंट का उसके इन set से इंटरसेक्शन निकाल, निकालते हैं तो इसमें कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं होता। तीसरी बात, अगर कॉम्प्लीमेंट का फिर कॉम्प्लीमेंट निकाल दीजिए तो आपको वही set मिल जाता है, ठीक है।
चौथी बात, अगर आप नल set जिसमें कुछ भी ना हो उसका कॉम्प्लीमेंट निकालें तो यूनिवर्सल set मिलेगा, और यूनिवर्सल का कॉम्प्लीमेंट निकालें तो नल set मिलेगा। तो ये आपका कॉम्प्लीमेंट की प्रॉपर्टी जो होती है, इसको हिंदी में पूरक समुच्चय कहते हैं। अब डी मॉर्गन साहब ने एक नियम दिया था, इसको प्रूफ बाद में कराते हैं। De'Morgan's law बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है, De'Morgan's law. डी मॉर्गन साहब ने एक रूल दिया था, उन्होंने कहा था कि अगर मैं ए यूनियन बी आप निकालिए और उसका कॉम्प्लीमेंट निकालिए, ठीक है, और ये इक्वल होता है A dash intersection B dash, dash माने complement, A union B complement is equal to A complement intersection B complement. और दूसरा नियम था कि अगर हम ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालें तो होता A complement union B complement. ये वैसे तो चार नियम थे, लेकिन मेन ये दो नियम है, बहुत इंपॉर्टेंट नियम है, इनको वेरीफाई करने के लिए पूछा जाता है, ठीक है। अब जरा हम इसको Exercise 1.5 डिस्कस करने जा रहे हैं। NCERT की है, लेकिन इससे आपका भला नहीं होगा, आपको आर डी शर्मा लगानी पड़ेगी, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। देखिए Exercise 1.5 NCERT, NCERT, देखिए क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन समझिएगा, ये कह रहे हैं एक यूनिवर्सल set है U, 1 2 3 4 up to 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। आप कहेंगे मान लिया इन्फिनिटी हो तो सब लिखेंगे क्या? अरे नहीं भाई, दो चार नंबर थे तो हमने लिख दिया है। इसके बाद एक set ए दिया गया है 1 2 3 4, एक set बी दिया गया है 2 4 6 8, एक set सी दिया गया है 3 4 5 6। तो पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं कि आप ए डैश निकालिए। हमने क्या कहा, यूनिवर्सल set के वो एलिमेंट जो ए में ना हो। देखो 1 इसमें है, 2 इसमें है, 3 इसमें है, 4 इसमें है, तो क्या आएगा 5 6 7 8 9, हो गया ए डैश। फिर कह रहा बी डैश निकालो, यानी यूनिवर्सल set की वो एलिमेंट जो बी में ना हो, वन नहीं है, टू है, थ्री नहीं है, फोर है, फाइव नहीं है, सिक्स सेवन नहीं है, एट है, नाइन नहीं है, ये बी डैश हो गया। फिर तीसरा आपसे कह रहे हैं कि ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, तो ए यूनियन सी, तो पहले ए यूनियन सी निकालो। आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताया जा चुका है, यूनियन का मतलब होता है इन दोनों को ए और सी को मिला दीजिए, ए और सी को मिला दीजिए, one two three four five six, one two three four five six, मिला दिया ए यूनियन सी। अब ये कह रहे हैं कि ए यूनियन सी का कॉम्प्लीमेंट निकालिए, मतलब यूनिवर्सल set की वो एलिमेंट जो ए यूनियन सी में ना हो। देख लीजिएगा one two three four five six, तो कौन सा एलिमेंट नहीं है, सेवन एट नाइन नहीं है। ये आपका थर्ड पार्ट हो गया। फोर्थ पार्ट अपने आप करेंगे। फिफ्थ पार्ट देखिए, फिफ्थ पार्ट कह रहा है कि पहले ए कॉम्प्लीमेंट निकालो, निकालो तो one two three four five six seven eight nine, और कह रहे जो कॉम्प्लीमेंट है ना इसका फिर कॉम्प्लीमेंट निकालो, तो यू के वो एलिमेंट जो इसमें ना हो तो क्या मिलेगा, वन टू थ्री फोर, यानी दोबारा आपको ए मिल जाएगा। सिक्स पार्ट आपसे कह रहा है कि पहले तो बी माइनस सी निकालो। आपको बी माइनस सी पढ़ाया गया है कि बी के वो एलिमेंट जो सी में न हो, टू यहां नहीं है चलेगा, फोर यहां पर है, सिक्स यहां पर है, एट यहां पर नहीं है, तो टू सिक्स हो गया, टू एट, और कह रहे हैं इसका कॉम्प्लीमेंट निकालो, यानी यूनिवर्सल set की वो एलिमेंट <clears throat> जो बी माइनस सी में ना हो, क्या होगा, वन टू है यहां पर, three four five six seven and nine. तो ये आपका पहला क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, सभी एक जैसे हैं लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिस करना जरूरी है, अदरवाइज एक क्वेश्चन लगा लो और बाद में कह दो भाई ये तो सभी एक जैसे हैं, ऐसा नहीं होता है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। देखिए सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि यूनिवर्सल set है A B C D E F G H, universal set दिया है A B C D E F G H, ये यूनिवर्सल set है। और कह रहे हैं कि जितने भी set नीचे दिए हैं फर्स्ट से लेकर के फोर तक, इनके कॉम्प्लीमेंट निकालो। पहला पार्ट देखिए, ए दिया है A B C, A B C, और कह रहा है कि आप ए का कॉम्प्लीमेंट निकालो। निकाल लेंगे, क्या होता है, जो इसमें ना हो इसके वो एलिमेंट, तो D E F G H हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, कि बी दिया है डी ई एफ जी, तो कह रहा है बी डैश निकालो, तो A B C D E F G है एच। तो थर्ड और फोर्थ अपने आप करिए, कुछ अपने आप करिए, ठीक है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखिएगा, इसके दो पार्ट अपने आप करिएगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। थर्ड में जो यूनिवर्सल set है वो कह रहा है U is the set of natural number, set of natural number, natural number जिसको कि हिंदी में कहते हैं प्राकृतिक संख्याएँ। ये हम मान के चल रहे हैं कि हिंदी मीडियम वालों को इंग्लिश, इतनी इंग्लिश तो आती है, इसलिए ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जा रहे हैं। यानी इसका मतलब ये हुआ इसमें वन टू थ्री फोर कहाँ तक होगा, इन्फिनिटी तक जितने भी काउंटिंग नंबर हैं वो आपको दिए गए हैं। और कह रहे हैं कुछ set दिए गए हैं उनके कॉम्प्लीमेंट निकालो। पहला पार्ट बहुत टेक्निकल, बहुत बहुत सारे पार्ट दिए गए हैं। पहले पार्ट में कह रहे हैं एक set ए है x such that x is an even natural number, even माने सम, इवन नेचुरल नंबर। देखो जहाँ तक कोशिश करिए कि जिस फॉर्मेट में ये दिया है उसी फॉर्मेट में आंसर निकालिए, ठीक है। अब आपको ए डैश निकालना है, तो अगर ए के पास इवन नेचुरल नंबर है तो इसके कौन से नंबर बचे, ऑड वाले। ऑड वाले किसमें चले जाएँगे, ए के कॉम्प्लीमेंट में। तो क्या होगा, x such that x is an odd natural number, odd natural number, ठीक है। दूसरा पार्ट कह रहा है एक set बी है, ये लिख लिया आपने। दूसरा पार्ट इसी को बनाए दे रहे हैं। दूसरा पार्ट देखिए, इसको बी मान लो, x such that x is an odd natural number, तो बी डैश क्या होगा, x such that x is an even natural number, उल्टा हो जाएगा। थर्ड पार्ट कह रहा है, इसका नाम set सी दे दो, x such that x is a positive multiple of three, positive multiple of three, तीन का गुणज, धनात्मक गुणज। देखिए तो जो तीन के मल्टीपल ना हो उन्हें कर दीजिएगा। तो इसको चाहो तो एग्जाम्पल ले लीजिएगा, लेकिन एग्जाम्पल तो बहुत सारे हो जाएँगे। तो आप लिखेंगे इसका सी डैश क्या होगा, x such that x is not a positive multiple of three, positive मल्टीपल ऑफ 3, यानी कि इसमें अगर नंबर आएँगे 3, 6, 9, 12 एंड सो ऑन, तो इसमें आएँगे 1, 2, 4, 5, 7, 8 एंड सो ऑन, यानी इसमें 3 के मल्टीपल होंगे, इसमें 3 के मल्टीपल नहीं होंगे। ठीक है, फोर्थ पार्ट देखिए, फोर्थ पार्ट कह रहा है, इसका डी नाम दे दीजिएगा, x such that x is a prime number, x such that x is a prime number, prime number, Hindi में इसको कहते हैं अभाज्य संख्याएँ। कौन कौन सी होंगी? जो अपने आप से कटे या 1 से कटे, अलग अलग, अपने आप से और 1 से, ऐसा नहीं कि 1 प्राइम नहीं है। तो प्राइम का उल्टा क्या हो जाएगा? कंपोजिट नंबर। तो इसका डी डैश क्या होगा? X such that x is a composite number, composite number यानी भाज्य संख्याएँ, भाज्य संख्याएँ जो प्राइम ना हो। ये फोर्थ पार्ट है। फिफ्थ पार्ट देखिए क्या कह रहा है। फिफ्थ कह रहा है कि नेचुरल नंबर, फिफ्थ कह रहा है, इसका ई नाम दे दो, x such that x is a natural number, natural number वास्तविक संख्या है, डिविजिबल बाय 3 एंड 5, जो 3 से भी डिवाइड हो और 5 से भी डिवाइड हो, कौन से नंबर होंगे? यानी कि हम कह सकते हैं कि डिविजिबल बाय किस नंबर से? 15 से। भाई कोई नंबर 3 से भी होगा और 5 से भी होगा, दोनों से होना चाहिए। तो अल्टीमेटली वो किससे होना चाहिए? 15 से होना चाहिए। तो अगर उसका डैश आप निकालेंगे, उसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, तो क्या होगा कि x such that x natural number not divisible by 15। आप 3 एंड 5 नहीं लिखेंगे, नॉट 3 एंड 5, डायरेक्ट 15 कर दो। तो इसका जो डैश होगा ई डैश, तो आप लिखेंगे कि x such that x is a natural number not divisible by 15। अब देखो 3 एंड 5 है, ये समझ लीजिएगा। इसके बाद अगला है x such that x is a perfect square, तो, तो परफेक्ट स्क्वायर ना हो, परफेक्ट क्यूब, जो परफेक्ट क्यूब ना हो। अब क्वेश्चन एट्थ पार्ट देखिए, दो अपने आप करेंगे, एट्थ पार्ट देखिए इसका, सिक्स सेवेंथ अपने आप करिए।
परफेक्ट स्क्वायर का मतलब होता है जैसे वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का सिक्सटीन, ये परफेक्ट स्क्वायर है, इनके स्क्वायर रूट संभव है। इसका एट्थ पार्ट देखिए, इसका कोई नाम दे दो, ए दे दो, set कोई भी नाम दे सकते हैं। X such that x plus five is equal to eight, ये दिया है। इसका मतलब x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू थ्री है, यानी इस set में केवल कौन सा एलिमेंट है, थ्री है। तो आप जब ए डैश निकालेंगे उसमें वन लिखेंगे, टू लिखेंगे, थ्री नहीं लिखेंगे, four five six and so on, three को छोड़ करके सभी एलिमेंट लिखने हैं, ठीक है। इसी प्रकार से जो टेंथ पार्ट है, ये एट्थ पार्ट है, नाइन्थ अपने आप करिएगा। टेंथ पार्ट जो है उसमें set, इसका नाम बी दे दो, x such that x is greater than seven, यानी सेवन से बड़े इसमें नंबर हैं, तो बी डैश में नंबर कौन से होंगे, x such that x is less or equal to seven, क्योंकि इसमें सेवन नहीं है, ग्रेटर देन सेवन है, सेवन से बड़े, तो इसमें less or equal to seven, where x belong किसको कर रहा है, नेचुरल नंबर, वो पहले से दिया हुआ है उन्होंने। और एलेवेंथ पार्ट कह रहा है, इसको अपने आप करिए, two x plus one is equal to ten है, एक्स का मान यहां से निकाल लीजिएगा। अब बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। अभी हम बात कर रहे थे De'Morgan's law की, तो यहां पर De'Morgan's law को वेरीफाई करके दिखाया गया है फोर्थ क्वेश्चन में, समझिएगा, इसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्योंकि प्रैक्टिस ही मेन है, और वो भी देख करके नहीं लिख करके, क्योंकि कहा जाता है practice makes a man perfect. आप कहेंगे तो हमने सुना है, बार बार क्यों बताते हो, लेकिन उसमें आगे है कि writing makes a man exact, लिखने से एग्जैक्टनेस आती है। देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि एक यूनिवर्सल set है, सार्वभौम समुच्चय कहा जाता है, one two three four five six seven eight and nine, और एक set ए है दो चार छह आठ, दो चार छह आठ, और एक set बी है दो तीन पांच सात, दो तीन पांच सात। तो कह रहे हैं पहले आप प्रूफ करके दिखाओ A union B dash is equal to A dash intersection B dash. ये De'Morgan's law अभी हम थोड़ी देर पहले बता चुके हैं। अब इसका हम एलएचएस लेते हैं, टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड। तो पहले हम निकालने जा रहे हैं ए यूनियन बी। क्या बताया गया था, ए और बी दोनों को मिला दो, तो दो तीन चार पांच छह सात आठ, ए यूनियन बी का डैश निकालो। डैश कैसे निकलता है? यू के वो एलिमेंट जो यूनियन में ना हो, तो एक नहीं है इसमें, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ नहीं है, तो ये तो आप गया वन कामा नाइन, ठीक। अब जरा आर एच एस में आ जाओ, taking R H S, taking right hand side. पहले आप ए डैश निकालो। ए डैश क्या होगा? यू के एलिमेंट जो ए में ना हो, एक दो है तीन चार है पांच छह है सात आठ है नौ। अब बी डैश निकालो, यू के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, एक दो है तीन है चार पांच है छह सात है आठ नौ। फिर दोनों का इंटरसेक्शन निकालो, A dash intersection B dash, तो वन कॉमन है और नाइन कॉमन है, वन कॉमा नाइन। देखिए क्या आ रहा है, आ रहा है, तो इसको इक्वेशन वन डाल दो, इसको इक्वेशन टू डाल दो, लिख दो by equation one and two, ये दोनों आपस में इक्वल है, इसको लिख देंगे by equation, by equation one and two, A union B dash is equal to A dash intersection B dash. ये पहला पार्ट इसका है, ठीक है। अब जरा सेकेंड पार्ट देखिए। सेकेंड पार्ट में आपको प्रूफ करना है कि A intersection B dash is equal to A dash union B dash, ये प्रूफ करना है, ठीक है। एलएचएस लिया हमने, पहले ए इंटरसेक्शन बी निकालिए। क्या होता है इंटरसेक्शन में? जब जो दोनों में कॉमन हो, कॉमन निकाल लीजिए ए और बी में कितना है, ये जानबूझ के हम रब कर रहे हैं, इतना छोड़ रहे हैं। कॉमन क्या है दोनों में, ए और बी में दो है और दो है, बस टू। और जब हम ए इंटरसेक्शन बी डैश निकालेंगे तो क्या आएगा, दो को छोड़ के सब एलिमेंट आ जाएंगे, तो एक तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ठीक। अच्छा, इसका यूनियन निकालो तो यूनियन में भी सब आ जाएंगे। यूनियन का मतलब क्या होता है, सभी एलिमेंट लिख दीजिए, लेकिन रिपीटेशन मत करिएगा। तो क्या आएगा, एक तीन चार पांच छह सात आठ नौ। इस इक्वेशन वन को देखिए, इक्वेशन टू को देखिए, तो लिख देंगे by equation one and two A intersection B dash is equal to A dash union B dash. तो ये आपका चौथा क्वेश्चन है, वेरीफाई करने के लिए कहा गया है। वैसे वेरीफाई करने के लिए कम कहा जाता है, लॉजिकली सॉरी वेरीफाई करने के लिए ज्यादा दिया जाता है, कभी-कभी लॉजिकली इसको प्रूव किया जाता है, बाद में बताया जाएगा। इसके बाद अगला ये कह रहे हैं कि ये आपको Venn diagram में से शो करना है। Venn diagram जरा समझ लीजिएगा, आपको एक Venn diagram का आंसर बताया गया था, उस वीडियो को देख लीजिएगा Venn diagram का, हम इसके डिस्क्रिप्शन में उसको दे देंगे। तो Venn diagram अगर नहीं आएगा तो समझ में आपको नहीं आएगा। अब हम Venn diagram बनाने जा रहे हैं, ठीक है, सावधान।
इसका फिफ्थ क्वेश्चन है जो कि कह रहा है Venn diagram में शो करिए इसको। देखिए ध्यान से, पहला part A union B dash, और ये किसके इक्वल है, A dash intersection B dash, अब बाद में शो करेंगे। देखिए ध्यान से, आपको याद हो ये Venn diagram है, ये Venn diagram है, ये एक रेक्टेंगुलर बॉक्स है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है, यूनिवर्सल set, ठीक है। ये ए है और ये बी है, ये ए है, ये बी है। यूनियन में क्या होता है, मैं डैश की बात नहीं कर रहा हूं। यूनियन क्या करता है कि ए और बी के जितने भी एलिमेंट हैं सबको मिला करके आप इस पार्ट को शेड कर दीजिए। तो ये पार्ट क्या दिखाएगा, ये पार्ट दिखाएगा ए यूनियन बी। अगर इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना हो तो क्या करेंगे, यू का वो पार्ट जो इसको छोड़ के बचा हुआ है, बाहर का पार्ट, यानी अगर हमको ए यूनियन बी डैश बताना हो तो ये हम लिखेंगे यूनिवर्सल set, ये ए लिखेंगे, ये बी लिखेंगे और इसको छोड़ के बाहर का पूरा पार्ट शेड कर देंगे, इसको नहीं छुएंगे, इसके अंदर नहीं जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या दिखाएगा, ए यूनियन बी का डैश। अभी हम प्रूव कर चुके हैं ये किसके इक्वल है, A dash intersection B dash के। तो सेकेंड पार्ट में उन्होंने उसी को सेट करवा दिया और उसमें दिखा देंगे कि पार्ट सेम आ रहा है। तो ये तो पहला पार्ट हो गया। अब जरा दूसरा पार्ट देखिए, देखिए ध्यान से, second part A dash intersection B dash. पहले समझिएगा, हम ये एक Venn diagram बना रहे हैं, ठीक, हम केवल ए दिखाएंगे इसमें, ये ए हो गया, ये यूनिवर्सल set है। अगर मुझे ए डैश दिखाना हो तो क्या करेंगे आप, इसके बाहर का पार्ट सेट कर देंगे, ए को छोड़ करके जितना पार्ट होगा बाहर का सेट करेंगे, यू का वो पार्ट जो ए में ना हो, ठीक है। अच्छा, अगर बी डैश दिखाना है आपको, ये बी डैश दिखा रहे हैं, ये यू है, ये बी है, तो बी को छोड़ करके इसके बाहर का पार्ट पूरा शेड करेंगे आप, ठीक है। अब जरा देखिए दोनों का कॉमन क्या होगा, ए को छोड़ दीजिए और बी को छोड़ दीजिए, जो बाहर का बचा हुआ पार्ट है वो कॉमन है ना। तो अगर मुझे A dash intersection B dash निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, ये set बनाएंगे, ये ए बनाएंगे, ये बी बनाएंगे, हमें इन दोनों को छोड़ देना है और बाहर का पार्ट शेड कर देना है।
अगर इसके पहले का आप ग्राफ देखिए Venn Diagram, उसमें कुछ ऐसा ही था ना, A dash intersection B dash. तो यानी क्या प्रूफ होके आ गया कि A union B dash is equal to A dash intersection B dash. Proof नहीं करना इसमें, लेकिन Venn Diagram से शो करने के लिए कहा जाए तो अलग-अलग बना करके इसको शो करेंगे, ठीक है। अब जरा देखिए तीसरा पार्ट इन्होंने सेट करने के लिए कहा है, जो दूसरा प्रूफ था, ये कह रहे हैं A intersection B dash set करो, ए इंटरसेक्शन बी का डैश सेट करिए। देखो ध्यान से, ये आपका है Venn Diagram का रेक्टेंगुलर बॉक्स, ये रिप्रेजेंट करता है यू का, ये आपका ए है, ये आपका बी है, दोनों का कॉमन पार्ट क्या है, दोनों का इंटरसेक्शन ये वाला पार्ट है, ठीक, यानी ए इंटरसेक्शन ये बी है। इंटरसेक्शन आपने पढ़ा है। डैश का मतलब क्या होता है, इस पार्ट को छोड़ करके पूरा पार्ट आप सेट कर दीजिए। तो जब हमसे डैश कहेंगे तो हम क्या करेंगे, ये ए, ये बी, ये कॉमन पार्ट, इसको छोड़ दीजिए और सबको शेड कर दीजिए। ये अलग-अलग कलर से करेंगे, इसको लगे कि छूटा है ये पार्ट, ये पार्ट छोड़ दीजिए। देखिए पूरा हम शेड कर रहे हैं, केवल ये वाला जो पार्ट बीच का है ये हम शेड नहीं करेंगे। ये आपका ए इंटरसेक्शन बी डैश, ठीक। अब कह रहे हैं A dash union B dash करिए। देखो ध्यान से, अभी ए डैश हम बता चुके हैं, लेकिन चूंकि वो रफ हो चुका है दोबारा देखिएगा। इसका फोर्थ पार्ट है A dash union B dash, A dash union B dash. जी देखो ध्यान से, ये Venn Diagram, ये यूनिवर्सल set, ये ए, ए डैश क्या होगा, ए को छोड़ करके बाहर का पूरा पार्ट सेट कर दीजिए। डायग्राम जरा आप बढ़िया बनाइएगा, हम भी ठीक बना रहे हैं लेकिन ये गंदा लग रहा होगा। ये ए डैश हो गया, ठीक है। आगे देखिए, अगला है ये बी डैश, ये बी डैश, बी है ये, ये बी डैश, इसके बाहर का पार्ट, ठीक, इसके भी बाहर हो, इसके भी बाहर हो। अब कह रहा दोनों को मिला दीजिए, यूनियन, दोनों को मिला दीजिए। अब जरा सावधान देखो ध्यान से, दोनों को मिलाएं कैसे, ये और ये, तो इसके बाहर ए के बाहर कौन है, ये वाला पार्ट तो है ही है, नहीं है, और ये ए है और बी के बाहर कौन है, ये वाला पार्ट है, ये दोनों के अंदर है, इसको हटा दीजिए। तो सबको आप शेड कर दीजिए, केवल आप देखो ये जो पार्ट चल रहा है एक बी के बाहर है, नहीं है, और जो इधर का पार्ट चल रहा है वो ए के बाहर है, केवल इसका जो कॉमन पार्ट है वो छोड़ दीजिएगा, थोड़ा दिखे अलग से कि आपने इसको छोड़ रखा है, ठीक है, इस प्रकार से शेड कर दीजिएगा। तो ये आपका A A dash union B dash हो जाएगा। इस प्रकार से फोर्थ क्वेश्चन है। ये फिफ्थ क्वेश्चन, सॉरी ये फिफ्थ क्वेश्चन है। जरा सिक्स क्वेश्चन देखिएगा, थोड़ा ध्यान से बनाइएगा, तो थोड़ा सा टेक्निकल है, बढ़िया बढ़िया दिखे। ये कह रहे हैं कि U is the set of all triangles in a plane. जरा समझिएगा, लैंग्वेज बस मेन है। यू कह रहे हैं ऑल ट्रायंगल्स इसमें है, ऑल ट्रायंगल्स, हर प्रकार का ट्रायंगल्स के अंदर भरा हुआ है। अब जानते हैं ट्रायंगल कितने प्रकार का होता है, जिसके तीनों साइड इक्वल होती है इसको इक्विलेटरल कहते हैं, समबाहु कहते हैं। जिसकी दो साइड इक्वल होती है उसको आइसोसेलेस कहते हैं, समद्विबाहु कहते हैं। जिसकी तीनों साइड अलग अलग होती है उसको स्केलिन कहते हैं, विषमबाहु कहते हैं, ठीक है। और कह रहे हैं ए set है, ए जो है वो कह रहे हैं कि set of all triangles with at least one angle different from 60, यानी ए में जो एलिमेंट है कि इसमें वन एंगल, इसका वन एंगल जो है वो डिफरेंट फ्रॉम 60 होना चाहिए, डिफरेंट फ्रॉम 60 डिग्री कम से कम, at least one angle, at least one angle. यानी अगर एक एंगल 60 से अलग है तो इसके अंदर होगा, दो अलग अलग है 60 से अलग भिन्न है तो इसमें होगा, तीनों है तो, तो होगा ही होगा, वो तो इसका दामाद हो जाएगा। तो ए डैश क्या होगा, इसमें कौन नहीं होगा, जिसके तीनों एंगल 60 होंगे वो इसके अंदर नहीं आएगा, तो वो कहां होगा, ए डैश, यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज इसके अंदर आएगा, जिसके तीनों एंगल 60 होंगे, उसकी यहां जगह नहीं है। <coughs> जरा सेवेंथ क्वेश्चन समझिएगा, फिल इन द ब्लैंक्स है। सेवेंथ देखो जरा ध्यान से, ए में कुछ एलिमेंट होते हैं, ए डैश में यू के वो एलिमेंट जो बचे हुए हैं, दोनों का यूनियन कर दो, क्या मिल जाएगा, यू मिल जाएगा, नहीं मिल जाएगा। फाई में कोई एलिमेंट नहीं होता है, फाई डैश में यूनिवर्सल set होगा और उसका अगर ए के साथ इंटरसेक्शन निकालो तो क्या मिल जाएगा, ए। ये यू लिखा है एक तरीके से, ठीक है। ए और ए डैश में कोई कॉमन एलिमेंट होता है, नहीं होता है, इंटरसेक्शन फाई होगा। You dash का मतलब वो एलिमेंट जो यू में ना हो, यू में सभी एलिमेंट होते थे, फाइव लिखा है और फाइव का ए के साथ इंटरसेक्शन फाइव होता है। ये फिल इन द ब्लैंक्स है, ठीक है। इस प्रकार से एक्सरसाइज खत्म हो गई। अब जरा कॉम्प्लीमेंट का एक लॉजिक मैं बता देता हूं जो जनरल लाइफ में आपके साथ मजाक होता रहता है। इंग्लिश में आपने देखा होगा जब कोई, कोई किसी को गिफ्ट देता है तो कहता है विद बेस्ट कॉम्प्लीमेंट। अगली बार से कोई दे दो थप्पड़ मारिएगा उसका, समझिएगा मैथमेटिक्स के हिसाब से, वो देख लेना किसको थप्पड़ मार रहे हैं। देखो ध्यान से, यूनिवर्सल set का मतलब अगर मान लें आपके सभी आल गुण हैं, आपके, आपके जितने गुण होने चाहिए वो इसमें भरे हुए हैं, ठीक, सभी गुणों को रिप्रेजेंट करता है। ए हो गए आप, आपके अंदर दस बारह प्रॉपर्टीज हैं, गुण हैं, तो जो आपके अंदर नहीं है, मान लिया छत्तीस गुण होते हैं, बारह हैं, चौबीस नहीं है, वो ए डैश है। यही वो आपको गिफ्ट में करता है विद बेस्ट कॉम्प्लीमेंट। यही तो मैथमेटिक्स कहती है। तो मैथमेटिक्स के हिसाब से वो आपको आपकी कमियां बताता है। मैं इंग्लिश नहीं जानता, मैथमेटिक्स के हिसाब से होता है, तो मैं हंसी में कह दिया, ठीक है, हंसने के लिए अगर हंसी आए तो हंस लेना, अदरवाइज क्वेश्चन लगा लेना, वही जरूरी है। तो ये इस एक्सरसाइज का एंड हो गया। आगे नेक्स्ट, ओके, थैंक यू।